हेलो स्टूडेंट्स, अपन लोगों ने लास्ट लेक्चर्स में अपन ने चैप्टर ख़त्म किया था नंबर सीरीज़ के लिए। तो उसी के अ, जैसा सिमिलर बोल सकते हो एक नया टॉपिक है, चैप्टर है अल्फ़ाबेट सीरीज़। ठीक है, छोटा चैप्टर है, दो लेक्चर में ख़त्म हो जाएगा। एक लेक्चर में मैं आज डिस्कस करूंगा किस टाइप के क्या क्वेश्चंस होते हैं, अगले अगली क्लास में अपन प्रीवियस ईयर के थोड़े बहुत क्वेश्चन देख लेंगे। ठीक है, तो इतना ही है, ज़्यादा बड़ा चैप्टर है नहीं, छोटा सा चैप्टर है। चलो पहले बात करते हैं दोस्तों सर अल्फ़ाबेट सीरीज़ और नंबर सीरीज़ में क्या डिफरेंस है। जैसे नंबर सीरीज़ है ना बेटा, उसमें आपके बहुत डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न बन सकते हैं, बट अल्फ़ाबेट सीरीज़ में पैटर्न की थोड़ी लिमिटेशन है, कम पैटर्न्स बनते हैं और सिंपल होता है as compare to number series. Number series में हो सकता है कि आपको क्वेश्चन को ट्राई कर रहे हो, बड़ी डिफिकल्ट बन रहे हैं, बट अल्फ़ाबेट सीरीज़ में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो इसमें सिंपल से एक सीरीज़ दी होती है, जैसे नंबर की सीरीज़ होती है वैसे की वैसे अल्फ़ाबेट की सीरीज़ होती है। Then आपको नेक्स्ट टर्म फाइंड आउट करना होता है, या फिर जैसे उसमें था एक रॉन्ग टर्म वाले क्वेश्चन डिस्कस करा था मैंने, रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना, वैसा का वैसा इसमें भी मिल सकता है। ठीक है, तो वो होते हैं उस टाइप के क्वेश्चन। ठीक है, बट इसमें अल्फ़ाबेट सीरीज़ को पढ़ने से पहले आपको अल्फ़ाबेट टेस्ट में जो नंबर पोजीशंस बताई थी उसका बड़ा यूज़ आने वाला है। ठीक है, उससे बहुत फास्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। क्लियर? चलो जैसे मैं क्वेश्चन लेता हूँ, मेरे पास क्वेश्चन है A C A comma C comma question mark G comma question mark I. Clear? ये क्वेश्चन है अपने पास। क्लियर? तो इसमें अपने को निकालना है कि टर्म क्या रहेगा। क्लियर? तो सबसे बड़ा आसान तरीका पोजीशंस ले लो, वन वन थ्री जी की सेवन इसकी नाइन। तो देखो टू टू का डिफरेंस आता है। सपोज ये फाइव पे होगा तो अपना काम बन जाएगा और फाइव पे होता है आपका ई। तो बड़ा बड़ा आसान, मतलब देखो पोजीशंस ऐसे ही आपको याद होगी तो बड़ी इजीली आप फाइंड आउट कर पाओगे। ठीक है, जैसे मैं दो तीन क्वेश्चन लिखता हूँ, V comma T comma R comma question mark N. Clear? ये हो गया। यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क डाल रखा है, D C comma D comma F E comma question mark H G comma H I. Clear?
एक और ले लेता हूँ, C I R comma G M W G M V sorry comma K Q Z comma O U D question mark. ठीक है, ये थोड़े से क्वेश्चन लिए। देखो सबसे बड़ा तरीका, सिंपल तरीका, पोजीशंस लिखो, मजे लेते चले जाओ। ये आपका 22 है, ये आपका 20 है, ये आपका 18 है, ये आपका 14 है। तो ये बट ऑब्वियस है कि 16 होगा तो काम चल जाएगा, ये आपका 12 होगा, 16 पे होता है पी, 12 पे होता है एल। ठीक है, तो बड़ा आसान हो गया, मतलब ज़्यादा कोई देखो पोजीशंस लिखते ही इसमें देखो उस नंबर सीरीज में क्या होता था, बट ऑब्वियस सिंपल सा सोचो कि नंबर सीरीज में क्या था कि वहाँ पे जब आपकी पोजीशंस थी, मतलब जो नंबर्स थे उनका स्क्वायर क्यूब ऐसा भी हो सकता है, बट यहाँ पे ये नहीं होगा, मेनली यहाँ पे डिफरेंस या प्लस या माइनस वाला ही खेल होगा। क्लियर? चलो इसका एक और था, सिंगल वाले में एक और क्वेश्चन था जो मैं आगे लिख लेता हूँ। A comma C comma F question mark O. ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन है, सॉल्व करो फटाफट आ जाएगा। वन थ्री सिक्स क्वेश्चन मार्क अपने को नहीं पता है, ठीक है, ये आपका फिफ्टीन है। देखो यहाँ पे प्लस टू हो रहा है, अगले वाला प्लस थ्री हो रहा है, अगले वाला प्लस फोर हो जाए तो अगले वाला प्लस फाइव बन रहा है क्या? हाँ सर बन रहा है, तो ये पोजीशन टेंथ होनी चाहिए और टेंथ पे आपका होता है आई जे। ना बड़ा आसान, बहुत देखो सिंपल जो इसमें पैटर्न बनेंगे ना, लगेंगे सर ये तो बहुत सिंपल। हाँ नो डाउट नंबर सीरीज के कंपेयर बहुत सिंपल हो जाते हैं। क्लियर? चलो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देख रहा हूँ ना बेटा, देखो इन दोनों का पहला पहला डिजिट कॉमन है, बट सबसे बढ़िया सिंपल तो वही तरीका है, नंबरिंग करते चले जाओ। देखो चार पाँच चार, अरे ये गड़बड़ लिखा मैंने, डी सी था पहले में, डी सी था, डी सी है, तीन पाँच वापस सिक्स फाइव, क्लियर क्वेश्चन मार्क है ये, है ना, eight seven eight nine, clear, ऐसा कुछ है। देखो यहाँ पे क्या बन रहा है, देखो ऐसा बन रहा है, देखो यहाँ पे देखो इस ऐसे वाले क्वेश्चन में जनरली यही मिलता है आपको, इसका इससे रिलेशन, इसका फर्स्ट फर्स्ट वाले का रिलेशन रहेगा, क्लियर, देन सेकंड सेकंड वाले का। देखो फर्स्ट फर्स्ट वाले में क्या हो रहा है, यहाँ प्लस जीरो, ठीक है, देन प्लस टू, क्लियर, फिर वापस यहाँ पे प्लस जीरो होगा, फिर आपका प्लस टू हो गया।
Plus zero plus two, clear. यहाँ पे वापस देखो प्लस ज़ीरो हुआ है ना, अगले वाले में वापस प्लस टू हो जाता है, ठीक है। तो मतलब एक बार जीरो, सिमिलरली इसमें देखता हूँ दूसरे वाले में, ठीक है, plus two plus zero plus two plus zero plus two. देखो ऐसा ही कुछ हो रहा है ना, मतलब पहले वाले में जब प्लस जीरो कर रहा हूँ तो दूसरे वाले में प्लस टू कर रहा हूँ, पहले वाले में जब प्लस टू कर रहा हूँ तो दूसरे वाले में प्लस जीरो कर रहा हूँ। तो अब देखो यहाँ पे पहला डिजिट क्या होगा, प्लस जीरो, प्लस जीरो यानी एफ है तो एफ ही आएगा। दूसरे में देखो यहाँ पे आया प्लस टू, तो ई फाइव में प्लस टू करोगे तो जी आएगा, तो एफ जी इसका आंसर बन जाएगा। बड़ा आसान क्वेश्चन है, क्लियर। तो इजी क्वेश्चन है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इसमें। अगले वाले में देखो three nine eighteen, clear, three nine eighteen, ठीक है। ये कितना है, seven fourteen twenty two, clear, eleven seventeen twenty six, ठीक है। ये देखो वापस फिफ्टीन ट्वेंटी वन फोर, ठीक है। इस फोर को मैं कुछ और भी लिख सकता हूँ चाहो तो। देखो पहली वाली डिजिट में सब में प्लस फोर हो रहा है, हो रहा है प्लस फोर प्लस फोर, तो आगे भी प्लस फोर बनेगा तो आपका बनेगा नाइनटीन, नाइनटीन पे होता है आर एस, ठीक है, नाइनटीन। अगले वाले में देखता हूँ तो अगले वाले में प्लस फाइव है, नहीं नहीं प्लस फाइव नहीं हो रहा है, अरे ये थर्टीन है, sorry sorry sorry, thirteen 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 thirteen, ये थर्टीन है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे आपका प्लस फोर प्लस फोर फिर प्लस फोर, मतलब प्लस फोर ही हो रहा है। अगले वाले में देखता हूँ तो उसमें भी प्लस फोर ही हो रहा है, ठीक है। यहाँ देखो ये प्लस फोर कैसे होगा बेटा, इसको मैं दूसरी पोजीशन और लिख सकता हूँ, फोर तो है ये, ट्वेंटी सिक्स ऐड कर दो तो थर्टी भी लिख सकता हूँ, थर्टी लिख सकता हूँ, क्लियर। तो इसमें प्लस फोर करूँगा तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव पे आता है आपका वाई, इसमें प्लस फोर करूँगा, थर्टी में मत करो, फोर में प्लस फोर करो तो एट, तो जी एच आ जाएगा आपका एट पे। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, मतलब बहुत देखो बहुत पैटर्न जो इसका है बड़ा इजी आता है, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट ये नहीं देते as compare to number series, clear. Hmm, but आपको पोजीशंस याद रहेगी ना तो बड़ा फटाफट आप सॉल्व कर पाओगे।
एक और लेता हूँ, के टी ई, इधर लिख लेता हूँ, K T E comma S B M comma A J U, A J U comma I R C. Next one आप क्वेश्चन पूछा है क्या होगा, ठीक है। पोजीशन लिखो, के की 11 25 19 2, क्लियर, ये आपका 13 1 10 21 9 18 3। चलो देखो यहाँ देखो प्लस एट प्लस एट, यहाँ देखो ट्वेंटी सिक्स नाइन है, नाइनटीन है, नाइनटीन में प्लस एट करूंगा तो मेरा बनता है twenty seven, but twenty seven और वन तो एक ही पोजीशन है, तो क्या हो रहा है बेटा, प्लस एट हो रहा है, सिंपल सी बात, प्लस एट। आगे प्लस एट करोगे तो आपका कौन आएगा, एट पे प्लस करोगे तो नाइन पे एट किया तो सेवनटीन आएगा, है ना। सिमिलरली सेकेंड में देखो ये ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी एट भी लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे भी प्लस एट ही हो रहा है। थर्ड वन में वैसे ही प्लस एट, सब में प्लस एट हो रहा है, तो एटीन में प्लस एट करोगे तो आपका आएगा ट्वेंटी सिक्स, और थ्री में प्लस एट करोगे तो इलेवन, तो आपका सेवनटीन पे हो गया क्यू, ट्वेंटी सिक्स पे हो गया जेड, इलेवन पे हो गया के, तो ये आपका आंसर हो गया Q Z K, Q Z K. तो ये आपका बड़ा सिंपल आंसर मिल गया Q Z K. Clear. A B C comma D G J comma H M R comma N T A comma S B K comma Z K V. अब बड़ा लंबा क्वेश्चन हो, इसमें क्या निकालना था, रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना है, सॉरी है ना, रॉन्ग टर्म, इसमें क्या फाइंड आउट करना है, रॉन्ग टर्म। क्लियर। तो देखो वही पोजीशन लिखता हूँ, one two three four seven ten, clear. H का लिखता हूँ तो देखो एट Thirteen eighteen, fourteen twenty one, clear, ये nineteen two eleven, twenty six eleven twenty two, ऐसा कुछ आ रहा है। देखो यहाँ पे पहले वाले में देखता हूँ तो यहाँ पे देखो फर्स्ट वाले को चूज करता हूँ तो प्लस थ्री है, फिर प्लस फोर है, फिर प्लस थ्री है, प्लस सिक्स है सपोज, ठीक है। यहाँ पे देखता हूँ तो प्लस फाइव है, प्लस फाइव है क्या, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे देखता हूँ तो वापस प्लस सेवन है, क्लियर। हम्म। देखो ये सही हो रहा है, यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है। देखो यहाँ पे प्लस सिक्स हो रहा है, यहाँ पे प्लस फाइव हो रहा है। सपोज यहाँ पे ऐसा होता प्लस फाइव और प्लस सिक्स, तो अगला प्लस सेवन हो जाता है। तो मतलब दोनों को बिगाड़ने वाला इनके मिडल में है, तो मतलब ये एन गड़बड़ हो सकता है। सपोज एन की जगह मेरा क्या होता, एम होता, मतलब थर्टीन होता, तो ये क्या होता, प्लस फाइव प्लस सिक्स भी बन जाता। तो ये मतलब मिस्टेक में इसमें ही लग रही है अपने को पहले वाले पैटर्न से, क्लियर। तो एम होना चाहिए था, क्लियर। सिमिलरली दूसरा चेक करें, second one plus five then plus six then plus seven, ठीक है, देन प्लस, ये देखो ये ट्वेंटी एट भी हो सकता है, टू, तो ये प्लस एट हो गया, ये प्लस नाइन हो गया, सही चल रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं। Last one plus seven plus eight, ये देखो प्लस नाइन है क्योंकि वो ट्वेंटी सेवन भी हो सकता है, प्लस टेन और प्लस इलेवन, मतलब बड़ा सही लग रहा है, यही गड़बड़ लग रहा है। यहाँ पे एम होना चाहिए था, ये टी और यहाँ ए होता तो सही होता। तो ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग टर्म। करेक्ट टर्म ये होगी, रॉन्ग टर्म ये होगी। रॉन्ग टर्म क्या हुई इसकी, एन टी ए। उसको रिप्लेस किससे करना पड़ेगा, इससे करोगे तब आपका सही होगा। मतलब एम टी ए होता तो आपका काम बन जाता, क्योंकि दोनों साइड में आपका पैटर्न फॉलो हो जाता। क्लियर। तो ये रॉन्ग टर्म का क्वेश्चन है। एक और ले लेता हूँ रॉन्ग टर्म का क्वेश्चन, जो है आपके पास D O U comma E P V comma F Q W comma Z R X comma H T V Y comma I T Z. ठीक है, इसमें अपने को रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना है। क्लियर? वही अपन पोजीशन पे जाते हैं। डी ओ यू ही था ना इसका पहले, डी ओ यू ई, ठीक है। Four fifteen twenty one, five sixteen twenty two, plus one देखो प्लस वन प्लस वन हो रहा है, six seventeen twenty three, seven eighteen twenty four, eight twenty, इसका जाएगा twenty five, nine twenty twenty six. Clear? देखो बड़ा क्लियर नज़र आ रहा है, है ना, सब में ही प्लस वन प्लस वन हो रहा है। तो देखो इसमें तो सही चल रहा है, प्लस वन प्लस वन चल रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरे में देखा plus sixteen plus seventeen plus eighteen plus two हो रहा है यहाँ पे, जबकि प्लस वन होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? वन। तो ये मिस्टेक आ रही है, तो मतलब टी में कुछ गड़बड़ आ रहा है। तो देखो यहाँ पे भी प्लस वन होना पड़ेगा, तो यहाँ नाइनटीन होना चाहिए, तो ये वाला मिस्टेक आ गया, ये वाला। यहाँ पे क्या होना चाहिए, टी की जगह क्या होना चाहिए था, एस, यानी नाइनटीन, फिर आपका वाई, वाई का भी वाई तो सही है और एच सही है, तो ये होता है। रॉन्ग टर्म क्या हो गया इसका, wrong term H T V, T Y, H T Y, उसका रिप्लेसमेंट क्या है, ये, ये होता तो मेरा काम चल जाता, ये मिस्टेक हुई इसकी एच टी वाई में। क्लियर? तो ये थोड़े से क्वेश्चन रहते हैं इसके नंबर सीरीज के। एक क्वेश्चन आता है अल्फा न्यूमेरिक, ठीक है। अल्फा न्यूमेरिक में क्या होता है बेटा, अल्फाबेट्स तो रहते रहते, उसके साथ में मैं नंबर और घुसेड़ दूं, समझ में आ रही, नंबर और घुसेड़ दूं, तो F three X comma H seven U comma J fifteen R comma L thirty one O. ठीक है, ये अल्फा न्यूमेरिक सीरीज होगी डियर। तो इसमें देखो बात, देखो यहाँ पे अल्फाबेट्स तो है ही है, जैसे ये सिक्स है, ये ट्वेंटी फोर है, ठीक है, ये आपका सेवन है, ये आपका ट्वेंटी वन है, ठीक है, ये आपका टेन है, ये आपका एटीन है। क्लियर? नेक्स्ट निकालना होगा, ये आपका ट्वेल्व है, ये आपका फिफ्टीन है। तो देखो नंबर अल्फाबेट्स में तो बड़ा आसानी से समझ में आ गया कि ये क्या हो रहा है, plus one plus two plus one था, अच्छा ये eight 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 बना लेता हूँ इसको, एट है, क्लियर? तो plus two plus two plus two, तो अगला भी प्लस टू होगा तो फोर्टीन आएगा पहला, ठीक है। दूसरे वाले में देखता हूँ, इनमें देखो माइनस थ्री हो रहा है, minus three minus three minus three, तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पहला तो आपका फोर्टीन था प्लस होके, दूसरा माइनस थ्री बना जो कि होगा ट्वेल्व। तो फोर्टीन पे आपका कौन होता है, एम एन होता है, और ट्वेल्व पे होता है एल, ठीक है। तो एन और एल लास्ट में आंसर रहेगा, सही है, ठीक है। अगले वाला देखते हो, अब नंबर, अब नंबर्स को अलग ले लो, भले ही आप ये नंबर की सीरीज आपको सॉल्व करनी है, कहने का मतलब नंबर की सीरीज आप इंट्रोड्यूस हो सकती है। हाँ, इसमें अब आपको जो चाहे वो नंबर सीरीज वाले पैटर्न लगा सकता है, वो उस पर डिपेंड करता है। तो देखो डबल करके प्लस वन कर रहा हूँ, डबल करके प्लस वन, अगली बार में क्या होगा, thirty one into two plus one यानी सिक्सटी थ्री आ जाएगा भाई, ठीक है। तो N sixty three L answer हो जाएगा, क्लियर। तो बड़ा आसानी से ये क्वेश्चन था, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा इतना डिफिकल्ट था नहीं नंबर सीरीज का। मतलब अल्फा न्यूमेरिक में यही होता है कि आपको सीरीज़ गिवन होगी, उस सीरीज़ के अकॉर्डिंग मतलब अल्फ़ाबेट्स तो बना ही रहा है सीरीज़, बाकी उसके नंबर्स में भी क्या फॉर्म होगी, सीरीज़ फॉर्म होने वाली है, क्लियर। चलो, मतलब ज़रूरी नहीं इतने ट-, मतलब अल्फ़ाबेट, इस अल्फ़ाबेट वाली सीरीज़ में जनरली ये रहता है कि जब अल्फ़ा न्यूमेरिक वाले क्वेश्चंस आते हैं ना तो बड़े इतने ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आते, सिंपल सिंपल से डाल देते हैं। जैसे एक क्वेश्चन लेता हूँ,
A three P comma C five N comma E eight K E eight K comma G twelve G E two G twelve G, next है क्वेश्चन मार्क, क्लियर। तो देखो ये तो plus two plus three plus four plus two plus three plus four, तो अगला क्या आएगा बेटा, प्लस फाइव आएगा, तो आपका आ जाएगा प्लस फाइव यानी सेवनटीन हो जाएगा, क्लियर। तो इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। अब देखो ये वन सिक्सटीन, ये थ्री, ये फोर्टीन, ये फाइव, ये इलेवन, ये सेवन, ये सेवन। तो देखो पहले वाला नंबर तो ऐड होता जा रहा है, क्या हो रहा है, प्लस टू, प्लस टू हो रहा है, क्या हो रहा है, प्लस टू। इसमें प्लस टू करोगे तो सेवन का प्लस टू नाइन आएगा, क्लियर।
सेवन का प्लस टू नाइन आएगा। सिमिलरली दूसरे वाले में आप देखो बड़े आराम से तो माइनस टू हो रहा है, माइनस थ्री माइनस फोर, चलो अलग हो रहा है, minus two minus three minus four, अगला क्या होगा डियर, माइनस फाइव। तो आपका एक्चुअल में ये बनेगा नाइन, ये सेवनटीन तो बीच का नंबर है ये, इसकी पोजीशन क्या होगी, माइनस फाइव करोगे तो टू, नाइन पे होता है आपका आई और टू पे होता है आपका बी, तो आई सेवनटीन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। हाँ, इसमें भी आपका ऑप्शन है क्या, आई सेवनटीन बी, ठीक है। इसमें भी आपका रॉन्ग टर्म वाले भी क्वेश्चन रहते हैं ना, मैं एक रॉन्ग टर्म वाला मैं क्वेश्चन फाइंड करता हूँ। एक क्वेश्चन था, हम्म, P three C comma R five F comma T eight I comma V twelve L comma X eighteen O comma, बड़ा लंबा बन जाता है, जेड ट्वेंटी थ्री आर। ठीक है, ये एक क्वेश्चन था, ठीक है, ऊपर भी मैं लिख पाऊँ थोड़ा सा, क्लियर। तो देखो ये, ये sixteen three eighteen six twenty nine, V का कितना होता है twenty two twelve twenty four fifteen twenty six eighteen, clear. तो ये बड़ा सिंपल सा हो गया। देखो पहले में तो प्लस टू प्लस टू हो रहा है, देखो प्लस टू प्लस टू है ना, प्लस टू हो रहा है, सब में प्लस टू हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरे में देखता हूँ तो देखो क्या हो रहा है, प्लस थ्री, अगले वाले में भी plus three plus three plus three plus three, मतलब प्लस थ्री भी सही हो रहा है सब में। अब मतलब दिक्कत नंबर में ही है। नंबर में क्या था आपके पास, नंबर में देखो अपने पास था three comma five comma eight comma twelve comma eighteen comma twenty three. Number में देखो प्लस टू है, प्लस थ्री है, प्लस फोर है, ये प्लस सिक्स है और ये प्लस फाइव है, मतलब यहाँ दोनों में गड़बड़ लग रही है। क्लियर। सपोज ये प्लस फाइव होता
ये प्लस सिक्स हो जाता तो अपना पैटर्न बन जाता। तो ये गड़बड़ है, ये आपका सेवनटीन होता ना तो प्लस फाइव भी हो जाता इधर और उधर प्लस सिक्स भी हो जाता। तो आपका रॉन्ग टर्म क्या हो जाएगा यहाँ पे, रॉन्ग टर्म जो कि हो जाएगा एक्स एटीन ओ, और उसमें भी स्पेशल रॉन्ग क्या है आपका एटीन, तो ये इसका रिप्लेस होगा एक्स सेवनटीन ओ, ये आपका करेक्ट टर्म होगा। क्लियर? चलो ठीक है, आज के लेक्चर में अपन इतना ही करते हैं। नंबर अल्फ़ाबेट टेस्ट में इतने ही है, क्वेश्चन की ज़्यादा वैरायटी नहीं है, मतलब वो तो आप प्रैक्टिस करो और कुछ भी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में अपन प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन अपन लगा लेंगे जो भी रिसेंटली ईयर में अल्फ़ाबेट टेस्ट, अल्फ़ाबेट सीरीज़ के जो भी क्वेश्चन है। ठीक है, तो होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा कि क्या पढ़ा है। बाकी ज़्यादा ईजी है as compare to number series. ठीक है, तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.